Term 2 की तैयारी स्टार्ट करने से पहले आपको उसका Syllabus बहुत ही ध्यान से समझ लेना चाहिए, क्योंकि भाई ये CBSE है, यहाँ पर बहुत सारे चैप्टर्स डिलीटेड मिलेंगे। कहीं पर आपको सिर्फ मैप पढ़ना है तो कोई ऐसे चैप्टर है जो कि सिर्फ इंटरनल में पढ़ना है, वो आपका बोर्ड एग्जामिनेशन में नहीं आएगा। बहुत सारे कन्फ्यूजन्स हैं, सारे कन्फ्यूजन्स को दूर कर लीजिए अभी से, ताकि आप इसकी तैयारी में लग सके। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे CBSE Class 10 Social Science का बोर्ड एग्जामिनेशन 2021-22 का Term 2 का कंप्लीट Syllabus को बिल्कुल अच्छे से ध्यान से देखिएगा, सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि कौन से मैप्स पढ़ने हैं, कौन से चैप्टर्स को आपको सिर्फ इंटरनल के लिए पढ़ने हैं, सारे डिटेल्स में इससे एनालिसिस करेंगे। तो घबराने की बात नहीं है, ये वीडियो आपके सारे डाउट्स को क्लियर कर देगा Syllabus के अकॉर्डिंग। देखिए यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं कि जो Term 2 है उसमें मार्किंग स्कीम कैसा है। तो यहाँ पर आपको जो चारों बुक पढ़ना है, हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स, ये चारों बुक में आपको 10-10 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, यानी कि चारों का वेटेज सेम है। तो चारों बुक्स आपको ध्यान से पढ़ना है, चारों बुक में आपको 10-10 मार्क्स के एग्जामिनेशन आएंगे। टोटल 40 मार्क्स का आपका Term 2 का एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। चलिए अब मेन तो प्रॉब्लम अभी भी बचा हुआ है कि कौन सा चैप्टर पढ़ना है, कौन सा चैप्टर नहीं पढ़ना है। तो चलिए अब उसको डिस्कस करते हैं। देखिए what to study, क्या पढ़ना है इसे आपको ध्यान से देखिए। सबसे पहला तो आपको यहाँ पर हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री में आपको चैप्टर नंबर 2 को बहुत ही अच्छे से डिटेल्स में कंप्लीट पढ़ना है, ठीक है। चैप्टर नंबर 2 ही आपका बोर्ड एग्जामिनेशन में आएगा, इसके अलावा कोई चैप्टर नहीं आएगा। इसी से आपको 10 मार्क्स के क्वेश्चन आ जाएंगे। 3 और 4 क्या है, इंटरनल के लिए है, तो पढ़िए मत पढ़िए वो तो भाई अलग की बात है, लेकिन बेसिकली 10 मार्क्स का जो आपका क्वेश्चन आएगा एक चैप्टर से आएगा, चैप्टर 2 से हिस्ट्री में। नेक्स्ट ज्योग्राफी की बात करें, यहाँ पर चैप्टर नंबर 5 जो है मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज, यहाँ पे जो थ्योरी पार्ट है ये आपका सिर्फ इंटरनल के लिए आएगा, यानी कि आपको इससे बोर्ड में पेपर में क्वेश्चन नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आपको इसका मैप वर्क जरूर आएगा। तो चैप्टर 5 से आपको मैप वर्क अच्छे से ध्यान देना है, बाकी चीज़ों को आप इसमें इग्नोर कर सकते हैं। चैप्टर 6 और 7 कंप्लीट आएगा, तो यहाँ से आपको 10 मार्क्स के क्वेश्चन बनते हैं। यहाँ पर मान लीजिए कि आपका मैप से 2 होगा और यहाँ 2 या फिर 1 होगा, तो यहाँ 9 मार्क्स के क्वेश्चन बन जाएंगे। तो टोटल आपको ज्योग्राफी में यही 2 चैप्टर पढ़ने हैं। सिविक्स की बात करें तो यहाँ पर आपको पॉलिटिक, पॉलिटिकल पार्टीज और आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी 6 और 7 चैप्टर पढ़ना है, इसके अलावा कोई चैप्टर नहीं पढ़ना है। इकोनॉमिक्स की बात करें तो यहाँ पर चैप्टर 3 और 4 पढ़ना है। ये सारे चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं Term 2 के लिए। तो बिल्कुल इसके अलावा आपको किसी तरह का कोई डाउट नहीं बचेगा, ये आपका कंप्लीट हो गया, यही चैप्टर पढ़ने हैं। इसके अलावा बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन है कि कौन-कौन सा मैप पढ़ना है, तो चलिए मैप वर्क भी मैं आपके लिए ला दिया हूँ। देखिए मैप वर्क में हिस्ट्री की बात करें तो यहाँ पे चैप्टर नंबर 2 से आएगा map work. Indian National Congress का जो सेशंस है उस पर डिपेंडेंट आएगा, यानी कि कलकत्ता, नागपुर, मद्रास, ये तीन चीज़ आपका आएगा, ठीक है, ये तीन चीज़ आपका आएगा सेकंड चैप्टर से। इसके अलावा आपका कुछ important centres of Indian national movement, इसके भी क्वेश्चंस आएंगे, यानी कि चंपारण, खेड़ा, अहमदाबाद, अमृतसर, चौरी चौरा, डांडी, ये सारे चीज़ को लोकेट करना है, तो सारे प्लेस को अच्छे से ध्यान दे दीजिएगा।
बिल्कुल इसके अलावा तो आपको कोई पढ़ने की ज़रूरत है नहीं। ज्योग्राफी की बात करें तो यहाँ पे चैप्टर नंबर फाइव से यहाँ पर आपको दो चीज़ें आएगी, थर्मल और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स का जो मैप बस आएगा, ठीक है। चैप्टर फाइव से सिर्फ मैप आएगा, तो थर्मल पावर प्लांट जो है उसको और न्यूक्लियर पावर प्लांट, इसके बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। इसके अलावा आपको चैप्टर सिक्स से आपको आने वाला है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री से बहुत सारा क्वेश्चन है। कॉटन टेक्सटाइल के जो जो सेंटर्स दिए गए उसके बारे में, आयरन एंड स्टील प्लांट्स के बारे में आएगा, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क के बारे में आएगा, ये सारी चीज़ों से आपको लोकेट करने आएगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आपको इस चैप्टर नंबर सेवन से आने वाला है lifelines of national economy major ports के बारे में। तो मेजर पोर्ट्स जितने भी दिए हुए सारे पोर्ट्स को आप मैप वर्क में करके अभी से याद कर लीजिएगा। इंटरनेशनल एयरपोर्ट में आपका आने वाला है ये सारे एयरपोर्ट्स, तो सारी चीज़ों को अच्छे से नोट कर लीजिएगा। अब भाई बच्चे अब परेशान होंगे कि सर PDF, PDF का भाई PDF के बिना तो ज़िंदगी तो चलता है नहीं, PDF तो चाहिए। तो जब PDF चाहिए तो PDF मैं दूंगा भी, तो बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से इसका PDF download कर लीजिए। हमारा चैनल है Platinum Classes, थीम है learn simple learn easy. Simplest way में जितना हो सके उसे मैं काम करने की कोशिश करता हूं ताकि कम समय में आप अच्छे से अच्छी नॉलेज ले पाए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए। आने वाले समय में आपको इससे बेहतरीन वीडियोस मिलेगी जिससे कि आप अच्छे से अच्छी तैयारी कर सकते हैं बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। हमारे वेबसाइट पे जा सकते हैं crack my C B S E dot com, जहाँ पर आपको बहुत सारे नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल जाएंगे। Thank you and have a nice day.